Hello friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज के इस सीरीज़ में हम देखेंगे pedagogy यानी कि शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को, जो आपका uptet 2019 के लिए होगा और ये 2019 के लिए यानी uptet 2019 के लिए वेस्ट होगा। तो प्लीज़ आप जो है इस exam trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर ले ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और ये इस सीरीज़ का जो है बारहवां लेक्चर है, तो बिल्कुल आप जो है फर्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करें ताकि सारी चीज़ें आपको जो है क्लियर समझ में आए। तो चलिए आज के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आपके सामने क्वेश्चन है कि कौशल सीखने की पहली अवस्था क्या है। इससे पहले हम लोग जो है thirteen number question, twelve number question कर चुके हैं। ये आपका थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है कि कौशल सीखने की पहली अवस्था क्या है। कल्पनाशीलता, यथार्थता, समन्वय, अनुकरण। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ ही है आपका। अनुकरण जो होता है ये कौशल सीखने की पहली अवस्था है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो कौशल सीखने की प्रथम चरण अनुकरण होता है और अनुकरण के द्वारा बालक किसी कार्य को करने का प्रयत्न करता है तथा उस कार्य को करने में उत्पन्न समस्याओं को समझने का भी प्रयास करता है। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मानसिक आयु के प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? मानसिक आयु के प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? Guilford, Thorndike, Spearman, Binet, Simon. तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number fourth है, बीने साइमन ने जो है मानसिक आयु के प्रत्यय का समर्थ सर्वप्रथम प्रयोग किया था बीने साइमन ने। अब इसके रिडल्स की बात करते हैं तो व्यक्तिगत बुद्धि मापन के लिए सबसे पहला प्रयोग पेरिस विश्वविद्यालय के प्रोफेसर बीने ने की और 1890 में बीने एवं साइने साइमन ने सर्वप्रथम फ्रांस में अध्ययनरत मंदबुद्धि के बालकों के लिए शिक्षा का प्रयास किया और 1905 ईस्वी में दोनों मनोवैज्ञानिकों ने के व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण की खोज की, जिसे बिन साइमन बुद्धि परीक्षण कहा जाता है। बीने साइमन बुद्धि परीक्षण कहा जाता है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शैशव अवस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। शैशवावस्था के लिए जो है उत्तम शिक्षण विधि है खेल विधि, मॉन्टेसरी विधि, किंडरगार्टन विधि और ये सभी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number fourth है, शैशवावस्था के लिए जो है उत्तम शिक्षण विधि जो है सभी है, खेल विधि भी है आपका, मॉन्टेसरी विधि भी है और किंडरगार्टन विधि भी, यानी कि ये सभी विधि है जो शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। अब इसके रिजल्ट की बात करते हैं तो जीरो से छः वर्ष तक की अवस्था को हम क्या कहते हैं, शैशवावस्था कहते हैं। और इस अवस्था में शिशु को मॉन्टेसरी शिक्षा विधि, किंडर किंडरगार्टन विधि तथा खेल विधि से शिक्षा दी जाती है। और इस प्रकार की शिक्षण पद्धति वर्तमान समय में प्ले वे स्कूल में अपनाई जाती है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बाल विकास में क्या होता है? वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल होता है, प्रक्रिया पर बल होता है, या गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है, और उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number third है, जो बाल विकास में जो है क्या होता है कि गर्भावस्था से किशोरावस्था तक का अध्ययन होता है बाल विकास में। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो बाल विकास एक व्यापक विचारधारा है जिसमें बालक के गर्भावस्था एवं लेकर किशोरावस्था तक के शारीरिक एवं मानसिक व्यवहारिक परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। और बाल्यावस्था की अवस्थाएं क्या है? पहला है गर्भावस्था जीरो से नौ माह तक, शैशवावस्था होता है जीरो से छः मास तक, और बाल्यावस्था होता है सात से बारह वर्ष तक, और किशोरावस्था होता है जो बारह से अट्ठारह वर्ष तक होता है किशोरावस्था। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है। वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वैयक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन, और इनमें से कोई नहीं, ये उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number fourth है, बाल विकास का अध्ययन जो है वातावरण बा, का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन और वैयक्तिक विभिन्नताओं का अध्ययन भी होता है। यानी ये सभी है इस क्वेश्चन का right answer option number fourth. अब नेक्स्ट इसकी डिटेल से कि मनुष्य के जन्म से लेकर किशोरावस्था के अंत तक उनमें होने वाले मनोवैज्ञानिक परिवर्तनों को बाल विकास कहते हैं तथा इसके अंतर्गत हम बालक के शारीरिक विकास, मानसिक एवं व्यवहारिक परिवर्तनों तथा वातावरण का बालक पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित यानी कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट रहता है, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है का सिद्धांत है हैरिसन का, लेमार्क का, डार्विन का, मैकडूगल का। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number third है, डार्विन का सिद्धांत है कि सर्वाधिक उपयुक्त जीवित जो है रहता है, यह सिद्धांत है डार्विन का।
अब इसकी डिटेल्स है कि चार्ल्स डार्विन ने क्रम विकास का सिद्धांत प्रतिपादित किया और क्रम विकास जैविक आबादी के आनुवांशिक लक्षणों के पीढ़ी दर पीढ़ी परिवर्तन को कहते हैं। और इस सिद्धांत के अनुसार जो प्राणी स्वयं को प्रकृति के अनुरूप नहीं ढाल पाता उनका अस्तित्व समाप्त हो जाता है तथा केवल वे ही प्राणी जीवित रहते हैं जो स्वयं को प्रकृति के अनुरूप ढाल पाते हैं। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बीने साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है। बीने साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है। पहला ऑप्शन है विशिष्ट बुद्धि का, सामान्य बुद्धि का, अभिवृद्धि का और अभिक्षमता का। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number first है, विशिष्ट बुद्धि का परीक्षण किया जाता है बीने साइमन परीक्षण में। अब इसकी रिडल्स की बात करते हैं तो विशिष्ट या व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण का मापन बीने साइमन बुद्धि परीक्षण द्वारा किया गया था और 1905 में बीने साइमन नामक दो मनोवैज्ञानिकों द्वारा इस परीक्षण की शुरुआत की गई थी, बीने और एक साइमन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं मानसिक योग्यता, शारीरिक स्वास्थ्य, थकान और इनमें से ये सभी। यानी इस क्वेश्चन का जो right answer option number fourth है, संवेगात्मक जो विकास हो उसको प्रभावित करने वाला क्या है? संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाला कारक जो है आपका मानसिक योग्यता, शारीरिक स्वास्थ्य, थकान और ये सभी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ये सभी, यानी इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है। अब इसके डिटेल्स है कि कि संवेगात्मक विकास का तात्पर्य है व्यवहार परिवर्तन से है। जैसी परिस्थितियां उत्पन्न होती है उसी के अनुसार जो है बालक अपने संवेग यानी व्यवहार को प्रदर्शित करता है। संवेगात्मक विकास कई प्रकार के आंतरिक एवं बाह्य कारणों से प्रभावित होता है, जैसे कि शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक योग्यता, थकान, पारिस्थिति आदि। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। यह कथन किसका है? टीपी नन का, हरलाक हरलाक का, मैकडूगल का और रास का। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number second है, हरलाक का ये कथन है कि सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। ये है हरलाक का कथन। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो हरलाक प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने समाज का प्रभाव बालक के विकास एवं अधिगम के किस प्रकार पड़ता है बताया और हरलाक के अनुसार सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि क्वेश्चन है आपके सामने 22 नंबर, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है। पहला ऑप्शन है ज्ञानार्जन, कौशल अर्जन, व्यवहार में परिमार्जन और व्यक्तिक समायोजन। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number third है, व्यवहार में परिमार्जन जो है सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो अधिगम यानी सीखने का मुख्य उद्देश्य बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाना है ताकि परिस्थितियों के अनुरूप खुद को समायोजित करने के कौशल का विकास हो सके। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि 23 नंबर क्वेश्चन है, वाणी दोष नहीं है। वाणी दोष नहीं है, धीमी या तेज गति से बोलना, ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट अस्पष्ट उच्चारण, हकलाना और तुतलाना। चौथा ऑप्शन है तीव्र अस्पष्ट वाणी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number first है, धीमी या तेज गति से बोलना वाणी दोष नहीं है। बाकी सभी दोष है क्या है, ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, यानी कि हम कुछ बोलेंगे आपको समझ में नहीं आएगा कि ये वाणी दोष कहलाएगा। हकलाना या तुतलाना ये भी आपका वाणी दोष है और तीव्र अस्पष्ट वाणी ये भी आपका जो है वाणी दोष है। सीधे सीधे आपका धीमी या तेज गति जो है से बोलना ये आपका सही उच्चारण देता है, ये वाणी दोष नहीं है। अब इसके रिडल्स की बात करते हैं तो वाणी दोष का अर्थ है अपनी बातों को स्पष्ट रूप से न कह पाना। स्पष्ट रूप से अपनी बात न कह पाने के कारण होता है क्या, हकलाना, तुतलाना, शब्दों का सही उच्चारण न कर पाना आदि। धीमी या तेज गति से बोलना वाणी दोष नहीं होता है, बल्कि परिस्थितिजन्य ध्वनि में परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। प्राथमिक स्तर पर जो मूल्यों की शिक्षा भी दे दी जाती है, शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि क्या है? पहला ऑप्शन है मूल्यों के पालन न करने पर दंडित करना, मूल्यों के महत्व को बताना, अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन और इनमें यानी कि इन सभी उपयुक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number fourth ही है आपका, जो प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है वो मूल्यों के पालन न करने पर दंडित करना, मूल्यों के महत्व को बताना ये भी सही है, और अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन ये भी आपका राइट आंसर है, यानी कि तीनों आपके आंसर सही है। अब इसके रिडल्स की बात करते हैं तो प्राथमिक स्तर पर मूल्य आधारित शिक्षा देने की कई विधियां होती है। सर्वोत्तम विधि मुख्य है क्या है? पहला कि महान व्यक्तियों के गुणों के बारे में बताना, दूसरा है कि मूल्यों के महत्व को बताना और अध्यापक द्वारा स्वयं मूल्य आधारित व्यवहार एवं आचरण अपनाना और मूल्यों का पालन न करने पर दंडित करना और कक्षा में अनुशासन बनाए रखना। तो ये पांच मुख्य कार्य हैं प्राथमिक स्तर पर मूल्य आधारित शिक्षा देने की विधियाँ। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है।